नमस्कार दोस्तों, मैं आपका साथी कुलदीप कुमार मेघवाल, MEGHWAL VIDHYAPEETH पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। जो physical education के जो छात्र हैं वो उनसे उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण चैनल है हमारा। तो मेरे प्यारे साथियों, मेरे प्यारे बच्चों, जो ग्यारहवीं कक्षा के छात्र है हरियाणा बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन, उनके पास physical education या शारीरिक शिक्षा का जो विषय है उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है वीडियो। तो मेरे प्यारे साथियों, आज का क्वेश्चन हमारा आसन से संबंधित अध्याय नंबर पाँच, हमारा अध्याय नंबर पाँच में हम पढ़ेंगे कि आसन से क्या अभिप्राय है। आसन से हमारा अभिप्राय है शरीर किसी विशेष स्थिति को साधना में बैठना ही आसन कहलाता है। ठीक है, आसन का मतलब क्या होगा कि शरीर है, जो हमारा शरीर है, इस स्थिति स्थिति में साधना को ही आसन कहते हैं। जैसे अगला क्वेश्चन, अगला जो पार्ट है, अगला जो पॉइंट हमारा कि कुबड़ से क्या तात्पर्य है। कुबड़ से तात्पर्य हमारा कि हम हमारी जो विकृति छाती की मांसपेशी खिंच जाती है, जिससे छाती जिसका पिछला हिस्सा पिछला हिस्सा फैल जाता है और फिर पिछला हिस्सा फैल जाता है और इस प्रकार के आगे का हिस्सा झुक जाता है, जिससे वह चपटा हो जाता है और शरीर का में भार में असंतुलन पैदा हो जाता है। इस कारण कुबड़ हमारा संतुलित खराब हो जाता है। कुबड़ निकलने के क्या क्या कारण हैं? कुबड़ निकलने के क्या कारण हैं? कुबड़ निकल के मुख्य कारण बताया, अपौष्टिक भोजन बताया गया है, अपौष्टिक भोजन बताया गया है और इसमें पुरानी बीमारी बताई गई है, वायु तथा रोशनी का अभाव बताया गया है, अनुचित कपड़े बताए गए हैं, जैसे हम कम टाइट कपड़े पहन लेते हैं, हमें क्या ढीले ढाले सर के हल्के कपड़े पहनने चाहिए, बहरापन आँखों की कमजोरी बताया गया है, इसमें कंधे पर अधिक भार रखना बताया गया, कंधे पर अधिक भार जोड़ने से कुबड़ निकल जाता है। तो मेरे प्यारे साथियों, हम इन सब बातों का विशेष तौर पर ध्यान रखना चाहिए। क्या है कि हमें वायु व रोशनी का अभाव एक आधा घंटा आधा घंटा तीस मिनट हमें कम से कम सूर्य की रोशनी में बैठना चाहिए, क्योंकि अब सर्दी का टाइम है, जिससे कि हम विटामिन डी होगा और हमारी हड्डियाँ कमज़ोर नहीं होंगी। इससे दूसरा, हमें ढीले ढाले कपड़े पहनने चाहिए अगर इस बीमारी से बचना हो तो हमें पोस्चर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, कमर की की, की रीढ़ में मोड़ की आगे निकलने का तात्पर्य है। अगर हमारे कमर की जो रीढ़ के मोड़ है वो आगे का निकलने का तात्पर्य है हमारे की सबसे इम्पोर्टेंट क्या है उसमें कि इस इसमें हम पीठ को, को मोड़ कर पीछे की ओर अधिक अधिक बढ़ जाते हैं, जिससे हमारी कमर मुड़ जाती है और, और आगे की ओर बढ़ जाते हैं, जिससे कुल्लो कुल्ले की हड्डी पीछे झुक जाती है, जिसके कारण शरीर का जो भार है पंजों की बजाय एडियों की बजाय केवल एडियो पर ही रहता है, जिससे मानव शरीर का संतुलन बिगड़ जाता है बिगड़ जाता है। ठीक है, हमारा अगला पॉइंट है कि सूखा सूखा रोग किसे कहते हैं? सूखा जब बच्चे के सूखा रोग से हमारा अभिप्राय है कि इसमें बच्चे के शरीर सूख कर काटा हो जाते हैं, अर्थात रोगी रोगी की बच्चों के हाथ में खून, हाथ पर सूखी लकड़ी की तरह सूखने, सूख कर पतले हो जाते हैं, जिसे पतले हो जाते हैं और पेट बड़ा हो जाता है। यह रोग आमतौर पर पाँच साल के बच्चों तक का होता है और इसे शरीर में सूखापन भी कहते हैं। ठीक है भाई, सूखा रोग ऐसा होता है कि छोटे बच्चों में होता है, पाँच साल के जिनके आयु से नीचे होता है उनमें होता है कि उनका शरीर पेट निकल जाता है और शरीर और शरीर का जो हिस्सा पतला हो जाता है। मेरुदंड का अकड़पन, रीढ़ की हड्डी में रीढ़ या रीढ़ की हड्डी का दोष है कि लचीलापन कम से तात्पर्य होता है और ऐसी स्थिति में शरीर जो हमारा है हड्डियों में चैन की अकड़ आ जाती है, जिससे गर्दन तथा आगे की ओर झुक जाती है। तो मेरे प्यारे साथियों, ये मेरुदंड का अकड़ाव कहलाता है। अनुचित आसनों का प्रयोग करना चाहिए। अनुचित आसनों का प्रयोग का मुख्य कारण क्या है? उचित आसनों का ज्ञान होना चाहिए। ज्ञान का अभाव में बैठने बैठने उठने का अनेक प्रकार ज्ञान का अभाव होता है, जिसके कारण से हम यह आदतें हमें लग जाती हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि पहला है कि उचित हमें बैठने उठने का अभाव होता है, हमें पता नहीं होता किस प्रकार बैठना है, किस प्रकार नहीं बैठते। विश्राम का अभाव, जब हम हमको मैक्सिमम साढ़े छः घंटे सात घंटे सोना चाहिए एक वयस्क को, जिसमें कि नींद का अभाव हो जाता है। मोटापा भी, मोटापा इसका मुख्य कारण है। दोषपूर्ण आदतें, लेट लतीफ़ सोना, सुबह लेट उठना, ये इस प्रकार की आदतें, शरीर का दुर्बल होना, अनुचित फर्नीचर, बैठने का अनुचित जो फर्नीचर होने दोषपूर्ण आदतें, जिससे कि वो अपने सो, सोने का समय कम कर लेता है या अपने और लेट लतीफ़ हो जाता है। दूसरा वस्त्रों का अनु अनुपयोगिता होती है। अच्छा, अनुचित आसनों की हानि क्या कहती हुई अनुचित हानि क्या जैसे हम बात करते हैं कि हमारा जब हमारे Body Posture है वो किस प्रकार का होता है, विशेष तौर पे हमें ध्यान रखना है। अनुचित जो आसन होते हैं उनकी क्या क्या हानि होती है भाई, लाभ भी क्या हो, इसके फायदे नुकसान क्या हो। छाती इससे क्या होगी, शरीर छाती के आगे और झुक जाती है, शरीर आगे की ओर जाती है छाती, इसमें क्या छाती चपटी हो जाती है और छाती चपटी होने के कारण क्या होगा कि कुबड़ निकल जाता है और कंधे झुक जाते हैं, कुबड़ निकल जाता है और कंधे झुक जाते हैं। ये इसका मुख्य मुख्य कारण है। और पैर चपटे हो जाते हैं और घुटने आपस में रगड़ने लगते हैं और आंखें धूमिल हो जाती हैं। ये क्या थे और पोस्चर का मुख्य कारण था। अगला उसका जो पॉइंट है, शरीर के ढीला छोड़ने का लाभ क्या है। तो मेरे प्यारे साथियों, शरीर का ढीला छोड़ को छोड़ देना, थकावट को हो जाती है और मानसिक तनाव दूर हो जाता है। इसमें हाजमा ठीक हो जाता है। इस पर खून की गति मंद हो जाने का दिमाग की क्रियाएं मंद हो जाती हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, हमने क्या था, पोस्चर क्या है, इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी हमने ली है। अब बात करते हैं कि आसन क्या है। देखिए, ये पूछा था हरियाणा बोर्ड ऑफ शिक्षा एजुकेशन 2010 में, आठ अठारह में और साथ में ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो सबसे पहले बात क्या, जो आसन की परिभाषा है वो यही है कि शरीर विशेष स्थिति में साधने को ही आसन का, शरीर को विशेष स्थिति साधने हुई आसन का देश सुंदर आसन से समाधान की जिससे अंग में विश्राम व्यवस्था हो जाती है, पूर्णतः तनाव मुक्त होता है। और श्री एवरी के अच्युत आसन की व्याख्या करते हुए अच्छे आसन का मुख्य रूप से किया जाता है। इस प्रकार हम हम कह सकते हैं कि कम से कम थकान अनुभव हो जाता है। और मेरे प्यारे साथियों, सबसे इम्पोर्टेंट बात मेथिनी, डॉक्टर मेथिनी अनुसार के जो मेथिनी है उसके अनुसार प्रत्येक व्यक्ति के लिए उचित आसन वह है जिससे अपने शरीर के कम से कम दबाव, अधिक से अधिक आश्रय संतुलित रहते हैं, वही उचित आसन है। उचित आसन से व्यक्ति के कंधों सीधे तने रहते हैं तथा हड्डियाँ जो रीढ़ की हड्डी है वो मोड़ मोड़ अपनी स्वाभाविक स्थिति में रहती है और उसमें दूरी तथा अन्य सुलंबित रेखाएं सामान्यतः आगे पीछे नहीं झुकती, नहीं होते। शरीर के बाहर कंधों पैरों के संतुलन बनाए रखते हैं। उचित रूप से चलने फिरने तो उठने बैठने दौड़ने खेलने के कार्य करते हैं और इससे क्या होता है कि आकृति सुडौल बनी रहती है। और उचित आसन से हमारे शरीर में घातक अनुचित है और इससे जो हमारे जो मनुष्य की जो हड्डियाँ मांसपेशियाँ संतुलित तंतुओं का थकान दूर हो जाती है। उत्तम आसन अधिकतम व्यक्तिगत सामान्य बुद्धि के द्वारा किया जाता है, जिस प्रकार का मानवीकरण तथा उनकी संभव है। इस प्रकार दो व्यक्ति को एक शरीर रचना में एक जैसी नहीं हो सकती। उनकी पैतृक गुणों के कारण वह हमारे शरीर के के जो हैं केवल सुदृढ़ एवं ऊर्जा उत्पन्न करती है, जिसे उदासीन निराशावादी निरुला झोला झोल दिए जाते हैं और झुक और हमारा शरीर झुक का प्रतीक हो जाता है। तो मेरे प्यारे साथी, आपको एक बात बताना चाहता हूँ, आपको आपने सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, physical education में अपनी वीडियो सुननी है। एक बार एक जो वीडियो ये सिर्फ दस मिनट की वीडियो, इसको आप देखो किस प्रकार से आपको सुनने से आपको समझ में आ जाएगी कि ये वीडियो क्या है। हरियाणा शिक्षा बोर्ड के जो हिंदी माध्यम के छात्र हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। तो मेरे प्यारे साथियों, जो physical education के जो छात्र हैं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो भैया आपने ये वीडियो सिर्फ सुननी है, उसके बाद एक बार सुनने के पश्चात आपको ऐसा लगेगा हाँ भैया मैंने हरियाणा का जो physical education अध्याय नंबर पाँच का प्रश्न नंबर पहला हमने किया है। तो इसका प्रश्न हम अगला कम करेंगे, कल करेंगे। तो आज हम इसका एक क्वेश्चन प्रश्न को डिस्कस कर रहे हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, अब बताते हैं आसन की आवश्यकता तथा महत्व क्या है। तो सबसे इम्पोर्टेंट क्या है आसन की जो आवश्यकता क्या होती है? उचित आसन से हमारे प्रयोग न केवल स्वास्थ्य में सुधार होता बल्कि उसमें आत्म विकसित भी होते हैं। इस प्रकार हड्डी एवं लचीलापन उत्पन्न हो जाता है। शरीर और शुरू बच्चों के उचित आसन संक्षेप आदतों का विकसित करने के साथ साथ समय बच्चे लिखना, पढ़ना, उठने, बैठने, खड़े होने आदि की आदतें हैं उस प्रकार के संभव हो जाती हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, आज हमने पढ़े हैं कि आसन के जो महत्व क्या हैं उसके बारे में हमने पढ़ा। जो सबसे महत्वपूर्ण बात है उचित आसन जो शरीर में संचालन तथा शरीर के रोग से बचा जा सकता है तथा उचित आसन का प्रयोग में तीव्रता होती है। तो मेरे प्यारे साथियों, आज हमने पढ़े हैं हम आसन का उचित प्रयोग करने के तथा उनकी पहचान सुचारू रूप से संचालित करते हैं जिससे हम अनुरूप मिलते रहते हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, आज हमने पढ़ा है कि physical education में आसन क्या होते हैं। हम उचित आसनों का प्रयोग करके शरीर को सुडौल व्यक्तित्व आकर्षक एवं प्रभावशाली बना सकते हैं। तो इस प्रकार ये था हमारा आसन का चैप्टर, बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आपने क्या आपका देखिए, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे प्यारे साथी अपने दोस्तों का शेयर करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।